कहते हैं रंगे हुए सियार ज्यादा दिनों तक रंगे नहीं रह सकते हैं, ऐसा ही कुछ हो रहा है। ऑस्ट्रेलिया के पीएम इस वक्त बहुत गुस्से में हैं और ऑस्ट्रेलिया के रक्षा मंत्री ने यहां तक कह दिया चाइना को कि तुम ऐसा कर कैसे सकते हो। अब कहेंगे क्यों नहीं, कुछ दिन पहले ही अल्बनीज और जिनपिंग गलबहियां करते नजर आए थे। पाँच नवंबर को दोनों की मुलाकात हुई और इस मुलाकात में ऐसा माना जाने लगा कि ऑस्ट्रेलिया और चीन के बीच सब कुछ ठीक हो रहा है। फिर ऐसा क्या हो गया, क्यों चीन ने ऑस्ट्रेलिया के जहाज पर हमला कर दिया, जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ टेस्ला को लेकर एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। भारत और टेस्ला क्या कुछ बड़ा गेम करेंगे, जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। ऑस्ट्रेलिया के पीएम अल्बनीज जब चाइना पहुंचे थे तब मैंने आपको एक बात कही थी और कहा था कि अल्बनीज यहाँ पहुंचे तो जरूर हैं, लेकिन यहाँ कोई फायदा होने वाला नहीं है। ऑस्ट्रेलिया और चाइना के बीच रिश्ते अच्छे थे, लेकिन 2020 के बाद रिश्ते खराब होते चले गए। 2020 में ऑस्ट्रेलिया ने ये कह दिया कि जांच होना चाहिए महामारी कहाँ से निकली है, और इस एक बात के बाद चाइना ने ऑस्ट्रेलिया को बहुत बुरा भला कहा, यहाँ तक कह दिया कि हम तुम्हें एकदम नीचे ले आएंगे। उस समय जिस तरीके का व्यवहार ऑस्ट्रेलिया के प्रति था वो देखकर ऐसा लगता था जैसे बहुत आक्रामक है चाइना। फिर आखिरकार क्या हुआ, पाँच नवंबर को कैसे अल्बनीज को न्योता दे दिया? तो दरअसल जिनपिंग ने अल्बनीज के साथ एक गेम किया और वो गेम था एक्सपो पे लाकर खड़ा करना ऑस्ट्रेलिया को और दुनिया को ये दिखाना, बड़े-बड़े बिजनेसमैन को ये दिखाना कि देखो हम ऑस्ट्रेलिया के साथ भी रिश्ते अच्छे कर रहे हैं, व्यापार हमसे अच्छा करो, व्यापार में भागो मत, इन्वेस्टमेंट करो, देखो हम सारे भागीदारों के साथ अपने रिश्तों को नॉर्मल कर रहे हैं। अब मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ? ऐसा इसलिए क्योंकि निकी एशिया की इस रिपोर्ट को देखिए, उस समय भी ऑस्ट्रेलिया को एक वार्निंग दी गई थी और कहा गया था कि ऑस्ट्रेलिया को चाइना से दूरी बनाकर रखना चाहिए, जो दिख रहा है वो सीन चाइना के साथ नहीं है। फिर भी ऑस्ट्रेलिया के पीएम यहाँ पहुंचे थे और न सिर्फ पहुंचे थे, इनके स्वागत के बाद इन्होंने चाइनीज प्रीमियर को कहा था बड़ी खुशी खुशी आना जी हमारे घर घूम कर जाना, इन्होंने न्योता दिया था इन्हें। चाइना के इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो में बतौर चीफ गेस्ट पहुंचे और वहां फीता सीता काटा। अब फीता सीता काटने के बाद यही माना गया कि चाइना और ऑस्ट्रेलिया में चीजें ठीक हो रही है, दुनिया में एक अलग तरह का माहौल भी बनने लगा। मुझे भी किसी ने मैसेज किया और कहा कि देखो चाइना ऑस्ट्रेलिया के साथ रिश्ते ठीक कर रहा है, उधर देखो अब एक मीटिंग में जापान और चाइना की मीटिंग हो रही है, उधर देखो अमेरिका के राष्ट्रपति बाइडेन और जिनपिंग मिल रहे हैं, उधर देखो दक्षिण कोरिया भी मुलाकात कर रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि भारत अकेला पड़ जाए। पर मुझे ना जिनपिंग के आदत पर पूरा भरोसा है। चाइना की आदत पे इतना ज्यादा भरोसा है जितना भरोसा बाकी देशों के प्रति नहीं है। चाइना जिस तरीके से चलता है ना, कोई भी नहीं टिक सकता है उसके साथ, सिवाय उस शर्त पर कि पाकिस्तान जैसा देश हो जो सब कुछ गंवाने को तैयार हो। बाइडेन की मीटिंग का क्या हश्र हुआ ये भी हमने देखा। अब ऑस्ट्रेलिया का हश्र सुन लीजिए। ऑस्ट्रेलिया का एक जहाज जापान के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में था, इंटरनेशनल वाटर में था, अंतर्राष्ट्रीय पानी में था कि चाइना के पानी में नहीं था, लेकिन फिर भी इसकी तरफ बढ़ा आया चाइना का डिस्ट्रॉयर और चाइना के डिस्ट्रॉयर ने सोनार पल्स छोड़ने शुरू कर दिए। सोनार पल्स किस तरीके के होते हैं, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। इस तरीके से कभी हेलीकॉप्टर से, कभी जहाज से, कभी सबमरीन से, किसी से भी आप सोनार पल्स को छोड़ सकते हो। सोनार पल्स ध्वनि तरंगे उत्पन्न करती हैं और ये ध्वनि तरंगे कई बार ऐसा हो जाता है कि ये शिप को, ड्राइवर को डैमेज तक कर सकती हैं और ऐसा ही हुआ। आखिरकार ऑस्ट्रेलिया को अपना जहाज लेकर वहां से निकलना पड़ा कि अगर नहीं निकलेंगे तो यहाँ तबाही मच जाएगी। ये स्थिति पैदा हो गई। ऑस्ट्रेलिया के रक्षा मंत्री ने कहा कि चाइना तुमने ये बहुत गलत किया, ऐसे नहीं करना चाहिए, ये प्रोफेशनल तरीका नहीं है, ऐसा नहीं होता है। आज की डेट में दक्षिण चीन सागर में हर जगह कई बार इस मौके को देखा गया। चाइना की नेवी, चाइना की वायुसेना अपने हिसाब से काम करती है, क्योंकि उसका मानना है पूरा का पूरा दक्षिण चीन सागर उसका है और आप घुस रहे हो मतलब आप घुसपैठ कर रहे हो। अब ऑस्ट्रेलिया के साथ इतनी जल्दी खेल पलट जाएगा ये नहीं सोचा था। और आपको बता दूं सबसे बड़ी बात क्या हुई है, ऑस्ट्रेलिया के साथ चाइना ऐसा क्यों कर रहा है। हम लोग कई बार या कहें तो बार बार एक ही नाम लेते हैं क्योंकि हमारे नजदीक है। हम लोग किसका नाम लेते हैं बार बार? हम लोग नाम लेते हैं श्रीलंका का और कहते हैं हम लोग कि श्रीलंका बहुत ज्यादा अपने पोर्ट को दे रहा है, इसी वजह से तो फंस गया है। तो आज मैं आपका एक भ्रम दूर करती हूँ। स्क्रीन पर एक चार्ट देखिए। इस चार्ट में चाइना किन किन देशों के पोर्ट पर निवेश कर रहा है ये चार्ट वो बतलाता है। और इस चार्ट में आप क्या देख रहे हैं? इस चार्ट में आपको दिख रहा है एक नंबर पर कौन सा देश? एक नंबर पर श्रीलंका नहीं है, तंजानिया है। दस दशमलव दो बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया है। चलो ये तो सही है क्योंकि बीआरआई का वो मेंबर है। दूसरे नंबर पर कौन है? ऑस्ट्रेलिया। श्रीलंका से ज्यादा तो पैसे ऑस्ट्रेलिया के पोर्ट पर लगाए हैं। आठ दशमलव एक तीन प्रोजेक्ट ऐसा है जो बंदरगाहों का प्रोजेक्ट है और ये बीआरआई का सदस्य भी नहीं है। तीसरे नंबर पर श्रीलंका है। इसीलिए तो ऑस्ट्रेलिया के साथ चाइना उस तरीके का बर्ताव करता है जिस तरीके का बर्ताव वो श्रीलंका के साथ करता है कि श्रीलंका के लाख मना करने के बावजूद उसके हम्बनटोटा पोर्ट पर ले आता है अपने जहाजों को। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर आ रही है और ये खबर कहाँ से आ रही है? भारत के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है टेस्ला के तरफ से। भारतीय कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर अमेरिका गए हुए हैं और अमेरिका में ये पहुंचे जो टेस्ला का एक मैन्युफैक्चरिंग का बड़ा प्रोडक्शन हाउस है वहां पर वहां पर इन्होंने सैर सपाटा किया और सैर सपाटा करने के बाद उन्होंने कहा कि जल्द ही आपको डबल ऑर्डर मिलने वाले हैं, यानी कि भारत की तरफ से इंपोर्ट किए जाएंगे टेस्ला बड़ी संख्या में। वैसे आपको बता दें, टेस्ला और भारत के बीच में लंबे समय से एक बात चल रही है और वो बात चल रही है भारत में प्लांट लगाने का। शुरुआती दौर में एलन मस्क को भारत पसंद नहीं आ रहा था क्योंकि भारत कई सारे नियम थोप रहा था, पर अब माना जा रहा है कि भारत के साथ एलन मस्क मिलकर काम करना चाह रहे हैं और जियोपॉलिटिकल स्थिति भी ऐसी है कि भारत के साथ मिलना है, तो ऐसे में जल्द ही टेस्ला का प्रोडक्शन हाउस भारत में दिख सकता है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। इस आर्टिकल के अनुसार कॉमर्स मिनिस्टर का इशारा कुछ इसी दिशा में था और ये भारत के लिए एक बहुत अच्छा कदम होगा। टेस्ला अगर आएगी तो यहाँ पर रोजगार भी मिलेगा, साथ ही साथ एक विदेशी कंपनी किस तरीके से काम करती है इलेक्ट्रिक व्हीकल मार्केट में वो भी देखने को मिलेगा। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।